आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं बहुत ही पापुलर पालक पनीर की ये शांदार रेसिपी तो आईए अब बिना कोई देर किये इसे बनाना स्टार्ट करते हैं पालक पनीर बनाने के लिए मैंने यहां पर एक तपेली में दो बड़ी गलास पानी गरब होने के लिए रग दिया है पानी अच्छे से बॉइल हो चुका है यहां पर मैंने पालक को भी अच्छे से साफ कर लिया है दो तिन पार पानी से अच्छे से दो लिया है अब इस उब एक बार पालक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो मिनट बार आप देखेंगे कि अधोरा सा दिखने लग जाएगा गल जाएगा यह देखिए यह इस तरह से थोड़ा सा गल गया है नीचे बेड़ गया है अब हम इसका डखकन लगा कर इसे दो-चार मिट के लिए हाई फ्लेम पर बॉल होने देंगे यह देखिए चार-पांच मिट बाद आप देखेंगे कि हमारा पालक जो है वह अच्छे से बॉल हो चु नहीं है हम इसी गरम-गरम बालक को इस टेर्नर लिया है स्ट brings till to those अन्दर यह देंगे हेवारा पानी सेपरेट हो जाएगा और बालक भी सेपरेट हो जाएगा मैं इसके नीचे बीटन रख गया है हम पालक की इस पानी तुकड़ा लिया और दो लाल कलर के टमाटर और साबूत मसालों में लिया है एक तेजपान का पत्ता एक चमच जीरा एक दालचिने का टुकड़ा और दो साबूत लाल मिर्च अब फिलाल अभी मिसे साइड में रख देंगे यहां पर मैंने लिया है एक बड़ी सी पराद एक चकला जिसके अपर हम रोटी बनाते हैं और एक बेलन जहां तक हो सके आप चकला लकडी का ले इससे कि आपका पालक जो है वह स्लिप नहीं होगा आसानी से पालक को हम पीस पा तो इससे हो गई है कि आपके पालक पनी का टेज उतना अच्छा नहीं आएगा जितना कि इस तरह से बाटने से बेलने से आएगा हाला कि इसमें टाइम थोड़ा सा ज्यादा लगेगा मिक्सर की तुन्ना में लेकिन मुश्किल से चार से पांच मिट ही ज्यादा लेगे इस इसे आपको पालक पनीर बहुत ही टेस्टी लगेगा यह देखिए मैंने यहाँ पर पालक को अच्छे से पीस लिया है अब मेंने आपर एक मिक्सर जाड लिया है इसके अंदर अब हम डाल देंगे यह लसन अद्रक और यह प्याच इसका अब हम एक बारिक पेस्ट बना ले 200 ग्राम पनीर लिया है ये अपनीर आप देख सकते हैं मारा पनीर कितना सौफ्ट है कितना इस पोंजी है अब मैंने आपर गेस पर एक कड़ाई कर्म होने के लिए रख दिये इसके अंदर मैं ने डेड़ बड़ा चमच और अच्छे से गर्म होने के लिए देंगे उसके और इस टाइम पर हमें गेस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है क्योंकि अभी हमें टमाटर की प्योरी बनाना बाकि है आप चाहे तो पालक पनीर में और भी साबुत मसाले एड़ कर सकते हैं लेकिन फिर पालक पनीर और मटर पनीर में फरक ही क्या रहे जाएगा अब इसी मिक आप नोचेशन टामाटर की प्योरी बहा रेडी कर ली थी अब हम सारी टमाटर की प्योरी के अंदर डाल देंगे और इसे एक बार अच्य से मिक्स कर लेंगे और इसका ड़कन लगाकर इसे 2-3 मिट तब पकने देंगे दो से तीन मिट बाद आप देखेंगे कि हमारे टमाटर भी अच्छे से पप चुके हैं ओयल सेबरेट हो चुका है अब हम इसके अंदर डाल देंगे सारे सुखे मसाले एक चमच लाल मिर्च पाउडर एक तीहाई चमच हल्दी पाउडर एक चमच सुखा दनिया पाउडर अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हमने सारे मसाले नहीं डाले हैं थोड़ा बाद में डालेंगे अब हम इसी मिक्सर जार के अंदर थोड़ा सा ये पालक का पानी डालेंगे मैंने इस पालक के पानी को ग्लास में चान लिया हैं अब हम थोड़ा सा पानी मिक्सर जार के अंदर डालेंगे और इस तरह से हिलाके मसाले के अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर ल आप देख सकते हैं मारा मसाला अच्छे से पक चुका है अब हम इसके अंदर डाल देंगे यह पालक जो हमने अच्छे से बाट कर रखा हुआ है अब हम पालक को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप यह देखा मैं यह अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसके अंदर डालेंगे यह दो गलास पालक का पानी अच्छे से चान कर लेंगे उसके बाद इसका अच्छे से पालक के लिए बॉइल मीडियम फ्लेम पर इसे एलाभा में एकस्ट्र पानी की कोई ज़रत नहीं है वह पाउडर नमक पाउडर यहां पर काली बिर्ज पाउडर भी डाला है अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे यह दो चम्मच फ्रेश दूद की मलाई जो हम बूद गरम करते हैं उसके ओपर जो मलाई आ जाती वही मायली मलाई है इसे आप चाहे तो यहां पर रेडिमेट कूकिंग क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन मैं सारी चीज़े घर के ही यूज़ करती हूँ अब हम इसका ड़कन लगा कर इसे 2-3 मिट वापस मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे दो से 3 मिट वाद आप देखेंगे कि हमारा पालक पहले से थोड़ा और गाड़ा हो गया है अब हम इसके अंदर डाल देंगे पनीर आप चाहे तो यहां पर पनीर को फ्राय करके भी डाल सकते हैं लेकिन मैं हमेशा पालक पनीर के अंदर कच्छा पनीर यूज़ करती हूँ पालक के साथ इसका कॉंबिनेशन बहुत अच्छ जाएगा चार-पांस मिट बाद आप देखेंगे कि हमारा पनीर अच्छे से फूल चुका है और पहले से काफी गाड़ा भी हो गया है अब हम इसके अंदर डाल देंगे यह बारी कटा हुआ ताजा हरा धनिया और गेस बंग कर देंगे और इन सब को अच्छे से मिक्स कर ल अब हमारा पालक पनीर सर्व करने के लिए बिलकुल रड़ी है आप देख सकते हैं हमारे पालक पनीर का कलर कितना प्यारा आया है हमने यहां पर नाही तो मिक्सर का यूज किया है पालक को पीसने के लिए नाही पालक के ओपर ठंडा पानी डाला था फिर भी हमारे पालक का आपको मेरे रेसिपी को पसंद आई होगी और इस तरह कि अगर आपको रेसिपी को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेर जरूर किंजिए गार कैसे अधिये हैं